Hello friends, welcome to a new vlog. कैसे हैं आप सब? तो आज का मेरा मॉर्निंग रूटीन हो गया है और वैसे आज ना मैं थोड़ी सी लेट उठी। उसके बाद हमने लंच किया। लंच में था masala khichdi with butter milk homemade and साथ में थी मसाला रॉ मैंगो। एंड अभी ना मैं जा रही हूँ DIY रूम में। आ, कुछ मैं DIY करने का सोच रही हूँ। वैसे तो हाँ, एक चीज़ मुझे आपको बतानी है कि आप लोग लाइक कुछ कुछ व्लॉग्स में जर्नल नहीं होती है ना, तो लाइक उस व्लॉग में आ, कोई कोई लोग पूछते हैं कि इस व्लॉग में जर्नल नहीं है। सो लाइक जर्नल मतलब हम ऐसे डेली ही करेंगे वैसा नहीं है, हम जर्नल भी करते जाएंगे। मतलब कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि कंटिन्यूसली दो तीन व्लॉग में जर्नल आए, फिर कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि दो तीन व्लॉग्स में ना भी आए। सो लाइक ऐसा नहीं है कि हम डेली करेंगे, बट यस हम जर्नल भी करते जाएंगे। और भी बहुत से व्लॉग्स आप लोगों ने कहे करने के लिए, लाइक डिफरेंट थीम्स पे एंड डिफरेंट डिफरेंट, तो वो भी आते जाएंगे। सो चलिए फिलहाल चलते हैं DIY रूम में। ओके, सो आ गई हूँ मैं DIY रूम में एंड आज मैं जर्नल तो नहीं, लेकिन जर्नल के लिए आ, कुछ DIY washi tapes करने वाली हूँ। वैसे भी बहुत से लोग मुझे बता रहे थे कि DIY washi tapes करूँ, तो मैंने सोचा उसका एक शॉर्ट वीडियो करूँगी, तो लाइक बहुत ही कम मिनट में मुझे बहुत सब कुछ कवर करना पड़ेगा। उससे अच्छा है कि मैं आप लोगों से इसमें डिटेल से भी बता पाऊँगी। एंड आप लोग बताते हैं ना कि ज़्यादा फास्ट मोशन में फाता नहीं है अगर आपको करना है साथ साथ में, तो तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आज के व्लॉग में आपको बताऊँ कि मैं DIY washi tapes कैसे बनाती हूँ। सो सबसे पहले मैं कर रही हूँ रेनबो थीम वाली वॉशी टेप। ओ नो, ये रेड स्केच पेन तो वर्क ही नहीं कर रही है अच्छे से। कोई बात नहीं, मेरे पास ना दूसरी भी रेड स्केच पेन थी। हाँ, बाय the way सबसे पहले मैं कर रही हूँ रेनबो थीम वाली वॉशी टेप एंड उसमें हर एक कलर से लाइन करके मैं फिर गोल्डन जो मेरे पास ग्लिटर पेन है उससे डॉट डॉट कर रही हूँ एंड बस वही स्टेप्स रिपीट कर रही हूँ फिर से। And yes by the way ये वॉशी टेप ना थिक वाली वॉशी टेप है। एंड अगर आपने नोटिस किया होगा तो सबसे पहले मैं जब रफली लाइंस ड्रॉ कर रही थी ना, लाइक बड़ी वाली स्केल से, तब मैंने कुछ लाइंस थिक कुछ थिन बनाई थी, क्योंकि कुछ वॉशी टेप्स को मैं थिन बनाने वाली हूँ, कुछ थिक बनाने वाली हूँ, तो बस मैंने रैंडमली ना थिक थिन इस तरह से लाइनिंग रफली कर ली। Okay, so first washi tape हो गई। अब सेकंड वॉशी टेप के लिए मैंने सबसे पहले डार्क ब्लू कलर से लाइनिंग करके पूरा फिल कर दिया स्केच पेन से एंड then purple से। और अब मैं बनाने वाली हूँ स्टार्स। तो स्टार्स ना मैं ये थ्री करके फिर उसी पैटर्न को रिपीट कर रही हूँ, क्योंकि यूजुअली वॉशी टेप में ऐसा ही होता है ना कि पैटर्न्स रिपीट होती है, तो मैं वैसे ही कर रही हूँ। जैसे मैंने फर्स्ट में भी कैसा किया, रेनबो में हर एक कलर की लाइनिंग एंड उसके बाद ग्लिटर से डॉट, फिर फिर से वही स्टेप्स रिपीट किए, तो इसमें भी मैंने वैसा ही किया। Then second over हो गई। उसके बाद थर्ड मैंने पहले जो मेरे पास गोल्डन ग्लिटर पेन है ना उससे फोर इस तरह से वेवी लाइंस कर ली। अब दो एकदम ही लाइक वेव कर लिए एंड दो मैंने ना वैसे स्ट्रेट जैसी की बट थोड़ी थोड़ी वेव वाली की। ओके, सो ये फोर लाइंस हो गई है, I mean curve वाली लाइंस हो गई है। अब जो ऑलमोस्ट स्ट्रेट जैसे दिख रही है ना उसमें मैंने डॉट डॉट किया एंड जो वेव वाली दिख रही है ना उसमें मैंने एक में डॉट डॉट फोर करके फिर स्टार फिर फोर डॉट डॉट इस तरह से रिपीट किया एंड दूसरी वाली में फोर डॉट फिर मून फोर डॉट मून इस तरह से किया।
है ना कुछ यूनिक सी डिज़ाइन। अब इसमें ना मैंने सोचा थ्री अगर मैंने लाइंस की होती तो भी बहुत अच्छा ही दिखता, फोर भी अच्छा ही लग रहा है वैसे। सो जब मैं कर रही थी ना डिज़ाइंस, तब मैंने सबसे पहले दो से तीन डिज़ाइंस तो ना ऐसे माइंड में सोच के ही रखी थी कि जब मैं वॉशी टेप्स बनाऊंगी ना डीआईवाई तो ऐसी कुछ डिज़ाइंस करूँगी। बट उसके बाद मैं करती गई करती गई करती गई और मुझे माइंड में आता गया आता गया। तो बस ये थ्री फोर डिज़ाइंस होने के बाद भी मैं करती गई। और वैसे ये है fourth D I Y washi tape जिसमें मैं डिफरेंट डिफरेंट कलर से सेमी सर्कल कर रही हूँ एंड फिर पर्पल स्केच पेन से दो सेमी सर्कल्स के बीच में ऊपर I mean diamond कर रही हूँ। वंस that is done, मैंने फिर गोल्डन जो मेरे पास ग्लिटर पेन है उससे बॉर्डर बॉर्डर की एंड ये पूरी वॉशी टेप डिज़ाइन भी और हो गई। अरे हाँ, मैं आपको एक बात तो बताना भूल ही गई कि बेस में ना मैंने स्काई ब्लू कलर की जो कलर पेंसिल होती है ना उससे एकदम लाइट लाइट कलर किया, फिर ये डिज़ाइन की एंड ये पूरी हो गई ना। उसके बाद ये ग्लिटर वाले डॉट डॉट्स कर लिए। तो अब आती है नेक्स्ट वॉशी टेप की बारी, जिसके लिए मैंने yellow, dark blue, pink, green, orange, purple and यही सब रिपीट किया। वैसे ये दिखने में थोड़ी हार्ड लग रही है बट करने में ना एकदम ही हार्ड नहीं है, लाइक एकदम ईजी है करने में, क्योंकि एक बार डिफरेंट डिफरेंट कलर के स्केच पेन से लाइनिंग करो एंड then repeat it. अब ये जो नेक्स्ट वॉशी टेप है ना वो करने के लिए तो लाइक हमें कुछ भी ज़्यादा नहीं करना। आई I mean mean, दो हमारे जो फेवरेट कलर है वो ले लीजिए, हाँ वो थोड़े से कॉन्ट्रास्ट मैच होने चाहिए एंड उसे इस तरह से लाइनिंग करते चाहिए स्लैंटिंग में। और उसके बाद ना ये वाइट कलर की मेरे पास पेन है तो उससे मैंने लाइनिंग की। अगर हमारे पास वाइट पेन नहीं है ना तो हमारे पास अगर वाइटनर है तो भी हम यूज़ कर सकते हैं, बट ऐसे छोटी छोटी डिज़ाइन में ना वो वाइटनर शायद इतना अच्छे से वर्क ना कर पाए क्योंकि उसकी लाइनिंग होती है थिक एंड हमें करनी होती है थिन लाइनिंग। तो ये सब डिज़ाइंस करने के बाद ना अभी और भी करनी है, लेकिन सबसे पहले ना थोड़ा सा मोपिंग कर लेते हैं स्टेयर्स पर, क्योंकि ये स्टेयर्स ना बहुत ही डस्टी डस्टी हो गया। वैसे फ्लोर ही पूरा डस्टी हो गया है, बट ऊपर टेरेस से जो डस्ट आती है, then balcony वगैरह से डस्ट आती है, विंडोज़ से आती है, तो उसकी वजह से ना काफ़ी डस्ट डस्ट लग रहा है। तो चलिए स्टेयरकेस को पहले अच्छे से मोप कर लेते हैं। एंड मैं आपको एक बहुत ही अच्छा जुगाड़ बताऊं, ये देखिए, तो ये है वो जुगाड़। एक्चुअली ऐसा होता है ना कि ज़्यादा डस्टी होता है तो हमारे स्लीपर्स भी नीचे से डस्टी डस्टी हो जाता है, तो मोप करते जाओ एंड उसके ऊपर चलते जाओ।
क्या ये है वो जुगाड़?
ओके, तो चलिए अब बैक टू DIY। तो अब नेक्स्ट DIY washi tape बनाते हैं, जिसके लिए मैंने ले लिया येलो स्केच पेन एंड उससे ऐसे लाइनिंग कर ली, I mean background create कर लिया। फिर डिफरेंट डिफरेंट मेरे पास जो जो कलर्स की ग्लिटर पेन्स थी उससे छोटे बड़े इस तरह से हार्ट्स कर दी गई मैं। काफ़ी ईजी है ना ये डिज़ाइन, ईजी होगी तभी तो आपसे शेयर करूँगी ना। तो बस ये ऑलमोस्ट हो गई है, ऑलमोस्ट क्या पूरी हो गई है। नेक्स्ट वन बनाने के लिए ना मैंने ये सब कलर्स लिए, बट फिर उसमें से मैंने सिर्फ थ्री कलर्स यूज़ किए। And yes by the way ये है वो वाइट बैंड जो मैंने सिक्स नंबर की ये जो DIY washi tape है ना पिंक ग्रीन वाली उसमें यूज़ की थी। अरे हाँ, वैसे ये जो थ्री कलर्स मैंने यूज़ किया है ना वो है yellow, sky blue and grey. तो बस उससे मैं ऐसे ही रैंडमली डॉट्स रखती जा रही हूँ एंड हमारी वॉशी टेप की ये वाली डिज़ाइन भी ओवर हो गई।
हम्म, वैसे अच्छा तो लग रहा है।
तो चलो कर लेते हैं नेक्स्ट वॉशी टेप की डिज़ाइन, जिसके लिए मुझे करने हैं लीव्स एंड लीव्स का जनरली होता है ग्रीन कलर, तो मैं यूज़ कर रही हूँ ग्रीन स्केच पेन।
हम्म, वैसे ये नेचर थीम की जर्नल में कैसा रहेगा?
तो इसे हम आई थिंक नेचर थीम की जर्नल में, आई मीन जर्नल में जो नेचर थीम करेंगे उसमें तो ज़रूर यूज़ करेंगे, है ना। ओके, तो next DIY washi tape design के लिए मैंने स्काई ब्लू कलर लिया एंड उससे मैं ओवल शेप्स कर रही हूँ। सो बस इसमें तो ज़्यादा कुछ है ही नहीं, वो हो जाए उसके बाद ब्लैक स्केच पेन से बीच में मैंने पूरी लाइनिंग कर दी एंड वो DIY washi tape design तो ईजिली ओवर हो गई। अब नेक्स्ट के लिए मैंने पिंक स्केच पेन ली एंड पूरी वॉशी टेप में फिल कर दिया। तो इसमें ना मैं करने वाली हूँ वाइट, वो जो मैंने पेन बताई थी उससे चेक्स वाली डिज़ाइन, तो उसके लिए स्लीपिंग लाइंस मैं सबसे पहले कर रही हूँ। थोड़ी सी थिक करूँगी वो लाइंस एंड फिर स्टैंडिंग लाइंस करूँगी, वो भी ऑफकोर्स थिक ही करूँगी। काफ़ी क्यूट बन गया, क्या कहता है। नाउ नेक्स्ट वन के लिए मैंने लिया sky blue colour and again पूरे में फिल कर दिया एंड बस फिर वो वाइट पेन से रैंडमली फ्लावर्स कर लिए। अब वो जो फ्लावर्स किए ना वो मैंने स्टार्स में कैसा किया था कि थ्री स्टार्स करके फिर से वो डिज़ाइन रिपीट, बट वैसा मैंने इसमें नहीं किया है। लाइक रैंडमली मुझे जहाँ पर भी करना वहाँ पर मैंने फ्लावर्स किए, वैसे ही डिज़ाइन जैसा ही लग रहा है ना, आई मीन रिपीटेड वाली डिज़ाइन जैसा। देन येलो स्केच पेन से डॉट डॉट कर लिए एंड ये वाले डिज़ाइन भी डन। अब नेक्स्ट वन के लिए yellow, purple, red, green, orange, blue वगैरह वगैरह कलर्स से लाइनिंग की। अब मैंने इससे पहले ये जो डिज़ाइन की थी, आप कहेंगे कि ये तो वैसी है, बट नहीं, एक्चुअली ये वैसी नहीं है। इसमें ना मैंने कोई डिज़ाइन पर्टिकुलर रिपीट नहीं की है कि आ, ये फिर इतने कलर से लाइनिंग की, फिर फिर से वही कलर से सेम टू सेम ऐसी लाइनिंग्स। मैंने इसमें क्या किया, रैंडमली जहाँ पर मुझे लाइनिंग्स करनी है ना वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट कलर से की। एंड इस वाले डिज़ाइन को और भी इजी बनाने के लिए मैंने क्या किया, सबसे पहले कोई भी एक कलर से डिफरेंट डिफरेंट जगह पर लाइनिंग कर लो, फिर दूसरे कलर से ऐसा ही करो, सारे कलर से ऐसा ही करो और ये डिज़ाइन ना एकदम ही ईजीली हो जाएगी। तो बन गई ये डिज़ाइन। एंड जो नेक्स्ट वाली डिज़ाइन है ना उसके लिए मैंने ग्रीन कलर की ग्लिटर पेन से उल्टा ट्रायंगल किया, फिर ब्लू कलर से छोटू सा ट्रायंगल किया एंड फिर पिंक से बचा कुछ ट्रायंगल जो है वो किया। एंड बस ये तो एक मैंने आपको दिखा दिया कि मैं एग्जैक्टली कैसी डिज़ाइन करने वाली हूँ। फिर तो एज यूजुअल लाइक सबसे पहले ग्रीन सारे ट्रायंगल्स, फिर छोटू से ब्लू ट्रायंगल्स एंड फिर पिंक ट्रायंगल्स। सो बस ये हो गया। देन गोल्डन कलर की ग्लिटर पेन ली एंड उससे बॉर्डर्स की and that's done. So finally सारी वॉशी टेप डिज़ाइंस हो गई। सो लाइक माइंड में आती गई आती गई, मैं करती गई एंड इतनी सारी DIY washi tape designs हो गई ना कि लाइक मैं आपको क्या बताऊं। एंड ये मुझे जर्नल करने में भी इतनी ज़्यादा यूज़ आएगी ना, लाइक बहुत ज़्यादा यूज़ आएगी, क्योंकि एज you know कि मैं जो जर्नल बनाने वाली हूँ उसमें सारी चीज़ें मैंने खुद से लाइक DIY की हुई होगी। तो देखिए ये बन गई है मेरी सारी self adhesive DIY washi tapes.
अब आपको इनमें से कौन सी कौन सी डिज़ाइन अच्छी लगी वो मुझे कमेंट में बताना। एंड आपको इसमें से जो जो डिज़ाइन अच्छी लगी है ना लाइक बहुत अच्छी, वो आप सेम टू सेम भी बना सकते हैं। एंड अगर आपको सारी अच्छी लगी एंड सारी बनानी है then also that's fine तो आप मुझे कमेंट में बताना। तो ये सारी वॉशी टेप्स ना मैं जर्नल बनाने में भी यूज़ कर सकती हूँ। फॉर एग्जांपल मैं बना रही हूँ रेनबो थीम की जर्नल तो उसमें ये फ़र्स्ट वाले जो वॉशी टेप है ना वो बहुत ही अच्छी मैच जाएगी। और एक बात कि अभी हो गया है डिनर का टाइम तो मम्मा बस डिनर बना रहे हैं। तो आज डिनर में क्या है एंड वो मैं आपको बताती हूँ जब डिनर बन जाएगा तब। तो डिनर में है पूरी सब्ज़ी एंड ठंडा ठंडा आम रस। वैसे मुझे तो ये मेन्यू बहुत ज़्यादा पसंद है। तो अभी डिनर हो गया है, थोड़ी देर वॉक भी हो गया है और बस अभी मैं थोड़ी देर में सो जाने वाली हूँ ब्रश करके। एंड I think कल या फिर परसों हम जर्नल भी बनाने वाले हैं। सो स्टे ट्यून्ड। सो कैसा लगा आपको ये ब्लॉग? मिलता है नेक्स्ट ब्लॉग में, मतलब कि कल। Thank you so much for watching, bye.